ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में आयोजित commonwealth games 2018 में भारतीय खिलाड़ियों का दबदबा जारी है। एक बार फिर से देश का परचम लहराते हुए मुक्केबाज मैरी कॉम ने भारत को एक और गोल्ड दिला दिया है। नए 48 किलोग्राम वर्ग के मुक्केबाजी प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। इस तरह से देखा जाए तो भारत की झोली में अब तक 18 स्वर्ण पदक आ चुके हैं। मैरी कॉम ने शनिवार को राष्ट्रमंडल खेलों के दिन शनिवार को महिला मुक्केबाजी की 45-48 किलोग्राम भार वर्ग की स्पर्धा का स्वर्ण अपने नाम कर लिया है। इस दिग्गज मुक्केबाज ने फाइनल में इंग्लैंड की क्रिस्टिना रोहारा को 5-0 सेकंड्स मात देकर पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में पदक हासिल किया। मैरी कॉम ने पहले राउंड में सब्र दिखाया और का इंतजार किया। उन्हें मौके भी मिले जिसे उन्होंने अपने पंचों से बखूबी भुनाया। मैरी कॉम अपने बाएं जेब का अच्छा इस्तेमाल कर रही थी। मैरी धीरे धीरे आक्रामक हो रही थी। दूसरे राउंड में मैरी कॉम ने अपना अंदाज जारी रखा। वहीं क्रिस्टिना कोशिश तो कर रही थी लेकिन उनके पंच चूक रहे थे। वहीं मैरी कॉम मुकाबला आगे बढ़ने के साथ और आक्रामक हो गईं और अब जैब के साथ अपने लेफ्ट हुक का भी अच्छा इस्तेमाल कर रही थी। अब वह अपने का अच्छा इस्तेमाल करते हुए क्रिस्टिना पर दबाव बनाए हुए थी। तीसरे और अंतिम राउंड में क्रिस्टिना भी आक्रामक हो गई थी और पांच बार की विश्व चैंपियन को अच्छी टक्कर दे रही थी, लेकिन मैरी कॉम ने अपना डिफेंस भी मजबूत रखते हुए जीत हासिल की।